हेलो नमस्कार दोस्तों, एम विद आरबी परिवार में आप सबका तहे दिल से स्वागत है। कैसे हो दोस्तों, उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छी तैयारी चल रही होगी। आज इस वीडियो में राष्ट्रीय प्रतीक से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। ये प्रश्न किसी न किसी एग्जाम में आए हुए प्रश्न होंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का पहला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज में बने अशोक चक्र में तीलियों की संख्या कितनी है? सोलह, बीस, चौबीस, बत्तीस। तो कितनी तीलियाँ होंगी? यहाँ पे ऑप्शन सी चौबीस तीलियाँ होंगी। कितनी? चौबीस तीलियाँ होंगी। राष्ट्रीय ध्वज को संविधान सभा द्वारा कब स्वीकार किया गया था? तो बाईस जुलाई, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। कब स्वीकार किया गया था? बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। देश का सबसे ऊंचा तिरंगा झंडा, देश का सबसे ऊंचा तिरंगा झंडा कहाँ फहराया गया था? तो कर्नाटक के बेलगांव में। कहाँ पे? कर्नाटक के बेलगांव में सबसे ऊंचा, देश का सबसे ऊंचा तिरंगा झंडा फहराया गया था। कब फहराया गया था? तो बारह अगस्त दो हज़ार अट्ठारह को। कब फहराया गया था? बारह अगस्त दो हज़ार अट्ठारह को। इसकी ऊंचाई कितनी थी? तीन सौ इकसठ फीट। कितनी थी? तीन सौ इकसठ फीट इसकी ऊंचाई थी। अगला क्वेश्चन, भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है? जन गण मन अधिनायक जय हो, हिंद देश का प्यारा झंडा, वंदे मातरम, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। तो हमारे राष्ट्रगीत कौन सा है? जन गण मन अधिनायक जय हो, ये क्या है? ये राष्ट्रगान है। क्या है? राष्ट्रगान है। इसको किसने लिखा था? रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा था। वंदे मातरम, वंदे मातरम हमारा राष्ट्रगीत है। कहाँ से लिया गया है? आनंद मठ से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? आनंद मठ से। इसको सर्वप्रथम कब गाया गया था? तो अट्ठारह सौ छियानवे ईस्वी में। कहाँ पे? कलकत्ता में गाया गया था। सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, इसके लेखक कौन है? मोहब्बत मोहम्मद इकबाल, इकबाल। तो इसके लेखक कौन है? मोहम्मद इकबाल साहब हैं। अगला क्वेश्चन, भारत का राष्ट्रीय पंचांग किस पर आधारित है? भारत का राष्ट्रीय पंचांग किस पर आधारित है? शक संवत, विक्रम संवत, हिजरी संवत, ग्रेगोरियन कैलेंडर। तो ऑप्शन ए सही होगा, शक संवत पे। इसका पहला महीना कौन सा होगा? चैत्र। कौन सा होगा? चैत्र। और अंतिम माह कौन सा होगा? फाल्गुन। कौन सा होगा? फाल्गुन। अगला क्वेश्चन, भारत का राष्ट्रीय पशु है चीता, बाघ, सिंह, हाथी। तो भारत का राष्ट्रीय पशु ऑप्शन बी सही होगा, बाघ। कौन सा होगा? बाघ। बाघ इस टाइगर प्रोजेक्ट कब चलाया गया था? तो उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में। कब चलाया गया था? उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में। हाथी को विरासत पशु कहा जाता है। तो विरासत पशु कौन है? विरासत पशु हाथी। हाथी दिवस बारह अगस्त को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? बारह अगस्त को। तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही होगा। अगला क्वेश्चन, भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय पक्षी तोता, कबूतर, कोयल, मोर। तो भारत का राष्ट्रीय पक्षी ऑप्शन डी सही होगा, मोर। भारत का राष्ट्रीय वृक्ष बरगद, बरगद। भारत का राष्ट्रीय फल आम, क्या होगा? आम। भारत का राष्ट्रीय पुष्प क्या होगा? कमल। भारत का राष्ट्रीय नदी क्या होगा? गंगा नदी, गंगा नदी। भारत का राष्ट्रीय भोजन क्या होगा? खिचड़ी। क्या होगा? खिचड़ी। यहाँ पे ऑप्शन डी सही होगा। अगला क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रीय गान के रचयिता कौन है? बंकिम चंद्र चटर्जी, रविन्द्रनाथ टैगोर, सरोजिनी नायडू, अरविंद घोष। तो भारत के राष्ट्रीय गान के रचयिता पूछा गया है, कौन है? Option B Rabindranath Tagore. कौन है? रविन्द्रनाथ टैगोर। राष्ट्रगान के गायन की अवधि कितनी होगी? तो बावन सेकंड। कितनी होगी? बावन सेकंड। बंकिम चंद्र चटर्जी ये क्या है? ये राष्ट्रगीत के रचयिता, राष्ट्रगीत के रचयिता का बंकिम चंद्र चटर्जी। सरोजिनी नायडू, सरोजिनी नायडू ये देश की पहली महिला राज्यपाल, देश की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? सरोजिनी नायडू। तो यहाँ पे क्वेश्चन ऑप्शन बी सही होगा, बी रविन्द्रनाथ टैगोर। भारत के राष्ट्रीय गीत के गायन की अवधि है बावन सेकंड, साठ सेकंड, पैंसठ सेकंड, नब्बे सेकंड। तो राष्ट्रगीत, राष्ट्रगीत के गायन की अवधि कितनी होगी? पैंसठ सेकंड। राष्ट्रगान के बावन सेकंड। ऑप्शन सी सही होगा। अगला क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में कितने शेर दिखाई देते हैं? कितने शेर दिखाई देते हैं? तो कुल शेरों की संख्या कितनी है? शेरों की संख्या पूछेगा तो कितनी होगी? चार। कुल शेर कितने हैं? चार। दिखाई कितने देंगे? तीन। कितने शेर दिखाई देंगे? तीन। चक्र के दाईं ओर, चक्र के दाईं ओर कौन सा जानवर है? सांड। और चक्र के बाईं ओर कौन सा जानवर है? घोड़ा। कौन सा जानवर है? घोड़ा। चक्र के दाईं ओर पूछेगा सांड, चक्र के बाईं ओर घोड़ा। कितने शेर दिखाई देते हैं? तो ऑप्शन सी सही होगा, तीन शेर। बट शेरों की संख्या कितनी है? चार।
अगला क्वेश्चन, स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन निम्नलिखित में से किसने तैयार किया था? तो यहाँ महात्मा गांधी, बंकिम चंद्र चटर्जी, रविन्द्रनाथ टैगोर, पिंगली वेंकैया। तो ऑप्शन डी सही होगा, पिंगली वेंकैया साहब ने। अगला क्वेश्चन, भारत के प्रतीक चिन्ह के आधार पर पट्टी पर अंकित शब्द सत्यमेव जयते किससे लिया गया है? सत्यमेव जयते, ऋग्वेद, शतपथ ब्राह्मण, रामायण, मुंडकोपनिषद। तो ऑप्शन डी सही होगा, किससे लिया गया है? मुंडको उपनिषद से। सत्यमेव जयते किस भाषा में लिखा है? तो देवनागरी। किस लिपि में लिखा है? देवनागरी लिपि में लिखा गया है। अगला क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात है। लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना होगा? तीन अनुपात दो। ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन, सारनाथ स्थित राष्ट्रीय स्तंभ का कौन सा भाग राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह के रूप में लिया गया है? शीर्ष भाग, मध्य भाग, आधार भाग या पूरा भाग? ऑप्शन ए सही होगा, शीर्ष भाग। अगला क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रीय प्रतीक में निम्नलिखित में से कौन सा पशु दृष्टिगत नहीं है? तो शेर है। शेरों की संख्या कितनी है? चार। सांड है, घोड़ा है। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन होगा? डी। ऑप्शन डी हिरण दृष्टिगत नहीं है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय गान पहली बार कब गाया गया था? तो ये पहली बार गाया गया था 1911 ईस्वी में, कहाँ? कलकत्ता ईस्वी। तो ऑप्शन ए सही होगा। अगला क्वेश्चन, शक संवत का अंतिम माह है? आषाढ़, कार्तिक, चैत्र, फाल्गुन। तो अंतिम माह पूछा गया है तो कौन सा होगा? ऑप्शन डी फाल्गुन। पहला माह पूछा जाएगा कौन सा हो जाएगा? चैत्र। तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही होगा। भारत के राष्ट्रीय ध्वज के मध्य में बने धर्म चक्र का रंग क्या है? समुद्री नीला, गहरा नीला, काला, हरा। तो ऑप्शन बी सही होगा। कौन सा होगा? गहरा नीला। कैसा लगा आज का सेशन कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you, thank you class.